हाई फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब्सक्राइब आपका स्वागत है तो आज हम बनाने जा रहे हैं तुरत मंगोडी की सब्जी तो उसमें क्या क्या चाहिए यह मैंने एक बड़ा चम्चा बैसल ले लिया है अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक क्योंकि सब्जी में तो पड़ेगा फिर नमक और यह थोड़ी सी लाल मिर्ची और थोड़ी सी हल्दी और यह डालेंगे थोड़ा सा जीरा यह जीरा डाल दिया मैंने अब इसमें लसन कूट के थोड़ा सा डालेंगे फिर इसका पेस्ट बनाके फिर मसाला पकाएंगे उसके बाद मंगोरी डालेंगे तो यह मैंने लसन कूट दिया है अब इसमें डालेंगे पानी यह मैंने पानी डाल दिया और अब यह लसन का पानी इस पेस्ट में डालेंगे अब इसका बेटर तयार करेंगे यह देखिए अपना बेटर तयार हो गया ऐसी कंसल्टेंटी रहने से इसकी ना ज्याद़ गाड़ा ना पत्ला यह देखिए अब हम सब्जी के लिए लसन कूट लेंगे तो यह मैंने लसन कूट दिया है अब हम इसमें डालेंगे यह आदी चमच हल्दी की यह आदी चमच मिर्ची की और यह एक चमच दनिय की और अब हम यह सौन करेंगे तेल मैंने एक चमच फुल बरके डाल दिया था यह वालो चमच यह देखिए तेल हमारा गरम हो चुका है अब हम इसमें डालेंगे जीरा हलका सा चटकने की बार प्याज डालेंगे जो कि मैंने एक प्याज काट लिया था प्याज करेंगे लुग, है एक जाज था लिए हमेंगे जाज जाजगे तेले प्युलिए प्याज डालने के दाद अब हम मसाला डालेंगे जो कि मैंने पान डाल की भी गोरो ताथा पान यह मैंने मसाला डाल देगे यह देखे हमारा मसाला पखने वाला है मसाला पखने के बाद इसमे डालेंगे पान कि मैंने के घंडे के लाद हम यह देखे हमारा मसाला पशके अवाद़ यह मारा मसाला है पशकता अबस्षका अबस्षकाई लाजमारे Pavान की बीया डालेंगे, Аप्यार habe मरामरे लाजने अब अब ये उबलने के पाद मंगोडी बन जाएगे Obrig एसे पानी उबलने के बाद फिर मंगोडी डालेंगे यह मेरा बेटर तयार है एसे चमत से सारी मंगोडी डालेंगे गरम पानी रहेगा तयार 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 के उपपर आजाएगी वरना अंदर भूल जाएगी पानी में ठंडे पानी में अगर डालोगी तो एसे ही सारी मंगोडी आपन इसमें डाल देंगे मैं सबजी बच्चों के इसाब से मिर्चे कम डालती हूं आप अगर ज्यादा मिर्चे खाना पसंद करते हो तो थोड़ी वह कर सकते हो मैं कम डालते हूं मिर्चे वैसे मिर्ची कम खाने चाहिए मिर्ची ज्यादा खाने से तेज खाने से जुस्सा ज्यादा आता है अशेद के लिए अच्छी नहीं थी मिर्ची आम ऐसे कम खाने चाहिए अब हम इस सब्जी को बाउल में खाली कर लेते हैं यह देखिए हमारी सब्जी तयार हो गई है आपको अच्छी लगे तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिख के बेजना ओके गाइस बाई कर देखिए